जैने दोस्तों कैसे हैं आप शबाई होप आप शब इच्छे होंगे आपकी preparation भी सांदर तरीके से चल रहे होंगे दोस्तों आज हम देखने वाले हैं group 2 and subgroup 4 की जो भी पटवारी की तयारी के लिए जो आपके अभी paper हो रहे हैं आपके इसके कुछ important questions हम यहापे देखने वाल हैं तो सभी question यहापे हम कर लेते हैं आप सभी को आयोप आप सभी को question clearly so हो रहे होंगे तो थोड़ा समय speed के साथ कर लेते हैं किवल आपके questions important मुझे लगी इसलिए मैंने आपके साथ share करने का प्रयास किया है ठीक है तोस्तों आपसे पुछा गया पहला question है आप पुछा गय किसे किया गया है दोस्तों याद रखेगा यह award प्रदान किया गया है किसे नरेंद मोधी जो आपके प्रदान मंत्री है present time पे इन्हें प्रदान किया गया है ठीक है next है महिला ODI World Cup 2025 की मेजवानी किसके द्वारा की जाएगी यह directly question आपकी exam में चाप सकता है कि current से question है आपका तो महिला ODI World Cup 2025 की मेजवानी जो करेगा दोस्तों आपके वो करेगा भारत ठीक है कौन करेगा याद रखेगा भारत करने वाला है ठीक है next है CISAR की CSIR की पहली महिला निदेशक किसे नियुक्त किया गया है most important question है दोस्तों याद रखेगा नथा जो आपके आपे देखें sorry न important है याद रखेगा दोस्तों क्या नाम है इनका नला थंबी कलाई शेल वी जो कि आपके नियुक्त किये गई है ठीक है next question है next question है दोस्तों कि उदार सकती नामक युद्ध अभ्यास कि इन दो देशों के मद्ध शंपन हुआ है दोस्तों याद रखेगा उदार सकती नामक य जुद्ध अभ्यास बहुत इसा अंदार प्रश्ण है आपके नेक्स कोश्चन है कि देश का पहला कोश्चन फाइव है हमारा कि देश का पहला हर घर जल प्रमारित जिला कौन सा गोशित किया गया है और आप सभी याद रखे कि दोस्तों यह अगर हम देखें तो आपके बुरहानपुर जो है आपका हर घर जल प्रमारित जिला आपके देखें तो यहापे गोशित किया गया है दोस्तों चप सकता है आपके एक्जाम में कोश्चन तीकि नेक्स कोश्चन कीजेगा कि भारती शमिदान आपके अनकही कहानी जो नामक पुस्तक है इसके लेखक अनकही कहानी नामक पुस्तक के लेखक कोन अगर आपसे पूछा जाए तो दोस्तों याद रखेगा राम बहादुर राय इसके लेखक है ठीक है अगला प्रशन है कि ऑपरेशन मॉल्टिन मेटल का संबंद किसे है दोस्तों तो आपसे भी याद रखेगा यह संबंद है सोन इसके तसकरी से संबंद है आपका यह ओपरेशन ठीक है नेक्स्ट है पुरा तत्मिद विश्नू स्रीधर वाकनकर का जन्म किस जिले में हुआ तो आपके MP करेंट से कोश्च्चन दोस्तों MP के जीके से दोस्तों आपके कोश्चन बन जाएगा कि पुरा तत्मिद दोस्तों आप सभी याद रखेगा इनका जन्म हुआ था आपके नीमच जिले में इनका जन्म हुआ था आपके नीमच जिले में ठीक है उराओं जनजाती की जो बोली है ने दोसटो इसे कहा जबा जाता है कुरुक तो बहुत ही सान्दार प्रश्न है और इसी के साथ हमारा निक्स जो कोश्यने की भारत सरकार द्वारा प्रदरत जो प्रद्मिन? पुरुष्कार है ये अगर हम बात करें निम्यमेशे जो आपके मद्दबरेश की किस प्रशिद हस्ती को दिया गया है दोस्तों ये पुरुषकार option देख लेते हैं दोस्तों किसे प्रदान किया गया है ये तो मुनिश्वर चंदर जुधाया भाई फिर आपके रमेश परमार स्वांती परमार और प्रुक्त शपी दोस्तों याद रखेगा इन सभी को प्रदान किया गया है दोस्तों किसे प्रदान किया गया है इन सभी को अगर हम देखे तो मद्दबरेश की हस्तियों में इन सभी को प्रदान किया गया है आपके परमेश्री तीक है याद रखेगा यहाँ से question आपके बन सकते हैं अगला कोश्शन आप सबी को कोश्शन 12 है कि नमेशे किस राष्टी उद्यान में गौर पुनरवाश योजना संचालित की जा रही है दोस्तों तो गौर पुनरवाश योजना जो संचालित की जा रही है वो मद्रदेश के अगर हम बात करें उमरिया जिले में स्थित आपका जो बाधहोगर राष्टे उद्यान है जो है आपके यहां पे गौर पुनरवाश हिवजना संचालित की जा रही है दोस्तों बहुत सांधार प्रशन आपके साबने था जोस्तों यहां पे अगर हम बात करें पटवारी के एक्जाम में एक कुश्यन आपके आर्टीकल से जर पर इंसर कीजेगा यह जो आपसे पूछा जाए कि किस आर्टिकल की दौरा उच्छ नयालाई की अधिनस्त नयालाई की अधिनस्त की सक्ति प्राप्त है आपके तो आप से भी कीजेगा आर्टिकल 227 टीक है नेक्ट कुश्चन दोस्तों कुश्चन 14 है कि जो खरोष्टी में जो आसोक का सिलालेक लिखे गए है वो है आपके दोस्तों मन सेहरा ठीक है इंपॉर्डन कुश्चन आप से भी देख सकते हैं ठीक है मन सेहरा ठीक है मान सेहरा नेक्स कुश्चन कीजेगा नेक्स कुश्चन है कि तुर्कान ए चहलगानी नामक जो दल है किस साशक दौर बनाया गया था तो आप से भी दोस्तों इंसर कीज़ेगा कि इल्तुस मिस के दौरा बनाया गया था दोस्तों किस के दौरा बनाया गया था इल्तुस मिस के दौरा दोस्तों बनाया गया था तुरकाने चहलगानी नामगदुद दल आपके बनाया गया था ठीक है next question है कि किस न तो जमुना के नाम से जानते हैं किस नाम से जमुना के नाम से तिक है next question आपका science से बन सकता है कि blackfoot नामक रोग जो है किसके कारण होता है तिक है next question है कि ICMP का प्रयोग computer में किस हेतु किया जाती है तिक है computer सभी aid है आपके subject किसमें ICMP का जो प्रयोग है कंप्यूटर में किस हे तो किया जाता है जो याद रखेगा ICMP का प्रयोग कंप्यूटर में जो आपके किया जाता है वो error reporting के लिए किया जाता है तो किसके लिए किया आता है error reporting के लिए किया आता है इसका full form होता होगा आपके ICMP का क्या होता है एक बर बताएगा आप से भी कमेंट करके कि ICMP का full form क्या होता है जो error reporting के लिए आपके देखे तो प्रयोग किया जाता है आपके तीक है next है internet control message protocol जो आपके email के संबन्द में जो IMAP है इसका बिस्तारित रूप क्या होता है यहीं है आपसे पुछा गया है इंटरनेट messaging access protocol जो आपको first option दिया गया दोस्तों यह आपका email के संबन्द में अगर हम बात करें IMAP का विस्तारित रूप हो जाएगा आपके क्या हो जाएगा इंटरनेट मैसेजिंग एक्सेस प्रोटोकॉल अगर हम देखे दोस्तों आपके हो जाएगा दोस्तों यहाँ से कुश्चन आपकी एक्जाम में पहले ही दिन आया था कि ESCII Coding Scheme 120 विविन करेक्टर्स की Coding के लिए कितने बिट का प्रयोग करती है कितने बिट का दोस्तों भी प्रयोग करती है तो आप सभी याद रखेगा 7 बिट का दोस्तों कितने बिट का प्रयोग करती है जो ESCII Second Coding Scheme है 120 तो विविन करेक्टर्स की Coding के लिए कितने बिट पर्यक्रत करती है, तो याद रखेगा, सेवन बिट का पर्योग करती है, टीक है, नेच्स्ट, हम कर लेते हैं, आपके कुस्षिन, नेच्स कुस्षिन, आप सबी के सामने यहां प wrath कि, टीसी पी और आईपी मौडल में, कितनी परत होती है दोस्तों TCP का full form जो होता है transmission control protocol होता है और IP का full form होता है internet protocol दोस्तों याद रखिएगा TCP और IP model में कितने परते होती है तो दोस्तों याद रखिएगा चार परत होती है तो कितनी परत होती है चार परत होती है TCP और IP model में ठीक है important question इस्टार लगा लिजेगा कि जो Google दोरा भारत में पहली बार मुप्त पब्लिक Wi-Fi सेवा शुरुआत की गई थी और किस railway station को प्रदान की गई थी दोस्तों याद रखेगा Mumbai Mumbai Central जो railway station है आपके यहां में सबसे पहला अगर हम बात करें तो Wi-Fi सेवा जो है आपके प्रदान की गई थी जो Free Wi-Fi सेवा railway station जो है आपके प्रदान की गई थी दोस्तों डेली आपके देखे अगर हम देखे तो यह question आपके shortcut से अगर हम देखे कई दिन आपके पूछा गया है कि मैसवाइड में किसी document में जो आपके अंत में किये कारे को undo जिसे हम बोलते हैं करने के लिए shortcut की कौनसी होती है undo के लिए shortcut की कौनसी होती है दोस्तों आप सभी को यहाँ पर यह बताना है दोस्तों undo के लिए जो होती है control plus Z होती है undo के लिए जो होती है control plus Z ठीक है तो यह आप सभी यहाद रखें नेक्स कोशिन कीजेगा 24 कि Microsoft Excel Worksheet में चैनित सिल का पता कहां पर दर्शित किया जाता है दोस्तो एक्सेल की बात की गई है कि Microsoft Excel Worksheet में चैनित जो सिल है जो आपने सलेक्ट किया है सिल को वो आपके कहां पर दर्शित होता है दोस्तो यह name box में होगा न आपके name box सिल का नाम कहां पर दिखेगा तो name box में आपको दिखेगा ठीक है यह आपको यहाद रखना है important question आपके बन जाता है दोस्तो आप श्वी के सामने आ गया है हिंदी से question कि जिन वेंजनों के चरण में दोनों ओष्टो दोरा स्वास का अवरोध होता है तो क्या कहलाते हैं दोनों ओष्टो दोरा स्वास का अवरोध होता है तो क्या कहलाते हैं तो वो ओष्ट वेंजन कहलाते हैं तो इसमें दोनों ओष्टो दोरा स्वास का अवरोध होता है तो क्या देखे तो प्रेशन आपके एक्जाम में बनते हैं अभी जो एक्जाम चल रहा है आपको पटवारी का दोस्तो सरकार किस भाषा का सब्द है तो आप याद रखेगा फारशी भाषा का सब्द है दोस्तो सरकार जो है न ये किस भाशा का सब्द है फारशी भाशा का सब्द है ठीक है दोस्तो तत्सम तद्भाव से आपके कुश्चन आना बिल्कुल 100% है और साखी का मूल तत्सम सब्द क्या होगा दोस्तो तत्सम सब्द पूछा गया और आपको पता है कि तत्सम में जो है साखी का पुछा गया है और साखी का जो तत्सम सब्द क्या हो जाएगा साक्षी हो जाएगा इयाद रेखेगा दूसतोBar यह एक पहचान है आपको पहचानने में अगर हम देखे तो असानी होगी नेक्स्ट है किन्मे से कौन सा तितिछा सब्द का विलोम हो जाएगा दोस्तो विलोम भी आपके हर दिन प्रस्न में पूछे जा रहे हैं और तितिछा सब्द का विलोम अगर आपसे पूछा है दोस्तो क्या हो जाएगा तो आपको याद रखना है असहीस्मृता तितिछा सब्द का विलोम हो जाएगा दोस उसके लिए एक सब्द कौन सा होगा तो याद रखेगा अनिस्तीन दोस्तो कौन सा होता है अनिस्तीन होता है जिसका जवाब ना दिया गया हो ठीक है दोस्तो याद रखेगा क्या पुछा गया है कि जिसका जवाब ना दिया गया हो उसके लिए एक सब्द कौन सा हो जाएगा तो आप सभी को याद रटना है कि आ निस्तीन हो जाएगा अगर हम देखें इसे हम क्या बोलते है आ निस्तीन ठीक है नेक्स है राम भुपाल से इंदौर जा रहा है और इश्वाक में कौन सा कारक है कि कहीं से कहीं दूर जाने की बात की जाए एक अलगाव की बात की जाए ठीक है तो एक अलगाव की बात की जाएगी तो आप क्या करेंगे इंसर अपादान हो जाएगा दोस्तों, नेक्सस कुस्चन कर लेते हैं, कि आक्षादन में कौनसी संदी होगी दोस्तों, तो आफ सभी को पता है तो आप सभी को जब रखना है बेञँन संदी हो जाएगा इसे माता-पिता की सित्रशा करने चाहिए तो उफान आने का संदेई है अनेक निरपराद दंड के भागी हुए तो यहाँ पर अगर हम देखे एक बार सभी option को देख लेते हैं और अभी आपके से मैत के question भी मिलने वाले हैं तो आप से भी last तक सभी questions को देखिए तो यहाँ पर अगर हम बात के राइट एंसर हो जाएगा option first माता पिटा की सुरसा करनी चाहिए तो यहाँ पर वाक्यों के बीच जो परसफर संबद्ध होने पर भी सुतंत्रवाग के परतीत होते हैं तो किस चिनने का प्रयोग होता है जोस्तो याद रखेगा यहाँ पर अर्ध विराम चिनने का प्रयोग होगा कौन से चिनने का प्रयोग होगा अर्ध विराम जोस्तो हिंदी में सबस्यादा प्रयोग होने वाला कौन से चिनने है आपके भेंकर होता है चलिक है अल पे ग्यान जो होता है वह आपके भैंकर होता है यानि कि ग्यान रखिए तो जादा रखिए ठीक है चलिए नेक्सि नेश्य कौन सी कौन्टम संख्या किसी परमाण के कक्षक के अभी विद्नियास का निर्धार्यन करती है चलिक है question आपका science से है कि जो पदार्त अपने कौथनांग से कम ताप पर गटित हो जाते है उनके प्रठक करन के लिए जो विधी प्रयोग लाई जाती हो कौन्सी निर्वार्ट आश्वन की विधी दोस्तों प्रयोग में लाई जाती है नेक्स कोश्चन कीजेगा 37 कि निम्निवेश कौन सा कथन जो आपके गामा क्रिणों के संबंद में गलत है आपके क्योंकि इनकी बेधन छम्ता तिरिक निम्न होती है ये बोला गया है ये क्रिणे विद्धु तुदाशीन होती है इनका बेक द्रकास के बेक के बराबर होता है जो यहां पे पहला ही अगर हम देखिए उप्चन आपका जो कि आपके गलत हो जाएगा इनकी बेधन छम्ता तिरिक निम्न होती है तो निम्न बोला गया है और अगर हम देखें तो आपका ऐही first answer हो जाएगा इनके अगर हम बात करें गामा क्योंगों के संबंध में इनकी बीधन छमता निम्न नहीं होती है तीक है next question की देगा कि नम्निमेशे कौन सा यहाँ पे देखें तो carbon का किस्टली अपरूप नहीं है यह आपके बोला गया और अगर हम देखें ऐसा अगर आपसे पुछा है तो फिर आपका D answer हो जाएगा क्योंकि हीरा, ग्रेफाइल्ट, फ्लोरीन यह सभी अगर हम है तो कौन सा नहीं है तो अगर हम देखें तो इन में से कोई नहीं आपको देखने को मिलता है तो नेक्स कोश्चन है कि यहाँ पे देखिएगा इस तरह से कोश्चन आपके एकजाम में पूछे जाते हैं आपके और अब तो और भी थोड़ा सा moderate पूछे जा रहे हैं कि किसी काम को यदि A जो है ना 20 दिन में करता है और B जो है 15 दिन में करता है और C जो है 12 दिन में करता है तो A उस काम को कितने दिनों में समाप्त कर सकता है यदि वे एक दिन B और अगले दिन C जो है ना एक आंतर क्रम में मदद करें तो आप कोश्चन आपके लिए important है क्ढ़ेंगे क्या दोस्तों इसमें सबसे पहले अगर आगर हम देखिए अर्था एक चक्र था दो दिन एनि प्रथम दिन और ती दिन यानि कि पहले दिन A और B और दूसरे दिन A और C इस तरह से जब आप काम करेंगे यहाँ पर दूस्तों वो लागी एकाउंतर क्रम में काम करना है तो देखें आप दोस्ते एकांतर क्रम में जब काम करेंगे तो पहले दिन किया गया काम आएगा ठीक है दो दिन में किया गया काम आएगा और इसके बाद अगर हम देखे इसके बाद जो आगी की प्रोसेस आप यहाँ पे देखेंगे कि इनका जब झायेगा तो ऐसे प्राश्चिनों को आप इस तरहे हल कर सकते हैं ये एक और करम बाले कोश्चिन ये इस्तरह इक Takari किlock चेंडीL आपको formula के याद रखनाए है Muldman, gORne 10,100 का square Muldman कितना गया दोस्तों Muldman कितना दिया गया तो आपको याद रखना號 is 4,000 दिया गया 21022 आपके देखें तो 10,00 15 परिसूंड दिया तो 5 और वते आपके देखें तो divide में आपके 100 और इसका आप tiny square ठीक है और जब आप इसका square कर देंगे तो आप देखेंगे 4000 गुणे आपके 5 वटे 100 गुणे एक बार 5 वटे 100 और लिख जीजिए तो यहाँ पर अगर हम देखें तो आपके 20 तो direct यहाँ पर कट जाएंगे और आपके जो 5 से अगर हम देखें 20 यहाँ पर कट गए इसे आप solve कर सकते हैं असानी से तो इसे जब आप open करेंगे या directly आप कर सकते हैं तो आप दोनों वे में कर सकते हैं इसका answer आजाएगा आपके 10 आजाएगा तो आप सो अभी solve करके देख लिजेगा 10 इंसर यहाँ पर आ जाएगा इन दोनों की बीच में अंतर बस आपको यह दोस्तों मैंने इसलिए यहाँ पर बता है कि यहां से यह आपको ब्याज में अंतर निकालने का formula आपके पास रहेगा ना तो आप हर प्रश्ण को कर सकते हैं तो इसे भी आप कर सकते हैं पर एक किलो भार के स्थान पर 95 toltा है उसके lab का प्रश्ण कितना होगा दोस्तों उसके lab का प्रिष्ण और दूस्तों जब ऐसा question आपकी exam बने ना कि प्रिष्ण लाब में लाब का प्रिष्ण निकालना तो यह तॉल में कमी كतनी है आपके 1 किलो भार के स्थान पर 900 ग्राम कमी आ गई ठीक है और यह आपका 100 तो आपका रहे गई है और तोली गई मात्रा कितनी मात्रा तोली गई है दोस्तों 900 ग्राम मात्रा तोली गई है बस इसे solve कर लिजे 2-2-0 आपके cut जाएंगे 100 by 9 आएगा और इसे 11 by 1 11 right 1 by 9 परसेंट आपका देखें options के according आपके answer हो जाएगा तो बहुत ही आसान से question था और बहुत ही अच्छा question था इस तरह से question भी आपको देखने को मिल रहे है अभी exam में एक अगर हम देखें ये question है जोस्तों आप इसे solve कर लिजे कि किसी school में दोड़ प्रतियोगिता कायोजन किया जाता है इंदी राम स्याम से तेज लेकिन अनिल से धीमा दोड़ा तेक है और फिर सुरेश अब से तेज दोड़ा रमेश अनिल से तेज दोड़ा दोड़ पूरी करने वालों के दूसरा अंतिम कौन से इस्थान हो जाएगा तो सबसे पहले क्या करेंगे आप पहला स्याम से तेज लेकिन अनिल से धीमा दोड़ा तो राम स्याम से तेज लेकिन अनिल से धीमा तो आप देखेंगे राम जो है ना वो स्याम से तेज है तो सबसे पहले अगर हम देखें तो राम आएगा और अनिल से धीमा तो इसके बाद क के बाद आ जाएगा ठीक है बन गया आपका पुरा complete हो गया अब पुछा गया है इनमेशे लोड़ पूरी करने वाले में दूसरा अंतिम पुछा गया जोस्तो दूसरा अंतिम तो पहला अप तस्याम है और दूसरा मत सोची कितना बड़ा question नहीं आ रहा है ऐसे भी इसे भी बड़ा question आपके आ रहे है देखें शीमाद 2 km किसी पूरवी की ओर चलती है फिर वह उत्तर पश्चिम की ओर मुड़ती है और 3 km चलती है और फिर वह दक्षिन की ओर मुड़ती है और फिर 5 km चलती है इस तरह से आप बना सकते हैं एक बड़ इस question को देखिएगा statement के according और आपके जो इसका answer होगा न उत्तर पश्चिम में होगा सबसे पहला अगर हम देखें आप देखेंगे आपे 6 km यहाँ से सुरुआ तो यह यहाँ से होई 2 km चली यह थे तीन km, फिर 5 km, फिर 2 km, फिर 6 km और यह अगर हम देखें प्रारंभिक बिंदू से पुछा गया तो यह प्रारंभिक बिंदू है और यह इसकी दिशा है यनिकि अगर हम देखें यह East हो जाएगा यह West हो जाएगा, नात हो जाएगा je South हो जाएगा यह थे दोस्तों आज के complete question अगर हम देखे maximum subject से हमने discuss किये हैं कैसे लगा आज को question का series आप सब इस वीडियो को share कीजेगा और देख लीजेगा बहुत ये अच्छे प्रसने आपके exam में बन सकते हैं इस pattern पे ठीक है दोस्तों share कीजेगा वीडियो को मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में इसी तरह से button के साथ हिंदी के question लेके हम आ रहे हैं आपके लिए नेक्स्ट वीडियो में thank you